कई तरीके के खीर बनाते होंगे। इडली रवे से कभी खीर बनाया है? सिर्फ पंद्रह मिनट में बनके तैयार हो जाएगी रेसिपी। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही मज़े की बनती है। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, चलो रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। रेसिपी बनाने से पहले मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन में एक दो से तीन टीस्पून ऑयल ऐड कर लेंगे। मैं ये ग्लास से ले रही हूँ, आप आप मेजरमेंट अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब ये इडली रवे को ऐड कर लेंगे। गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे रख के लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे रवे को। कलर चेंज होने की ज़रूरत नहीं है, बस कच्ची स्मेल जाने तक फ्राई कर लेंगे। ये फ्राई करने के बाद एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी पैन में और थोड़ा सा घी ऐड कर लेंगे, एक दो से तीन टेबलस्पून जितना। उसमें दूध ऐड कर लेंगे। ये चार ग्लास जितना दूध है, जिस ग्लास से हम idli rava ले लेंगे उसी ग्लास से चार कप जितना दूध और चार कप जितना पानी ऐड कर लेंगे। दूध की और पानी की क्वांटिटी मिला के आठ से दस कप जितना रहना है। अब ये दूध में भून के रखे हुए इडली रवे को ऐड कर लेंगे और लगातार चलाते ही रहेंगे। आप रवे को डालने के बाद अब बिना चला के पकाएंगे तो से गुठलियाँ बन जाएंगे, इसलिए आप लगातार चलाते ही रहना है। गैस के फ्लेम को हाई या मीडियम में रख सकते हैं। वन बाई फोर्थ टी स्पून इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे। अब ये दो से तीन कप जितना चीनी ऐड कर लेंगे। मीठे के हिसाब से चीनी थोड़ा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं अपने हिसाब से। अच्छा, हम तो दो ग्लास चीनी डाले थे, आप अपने हिसाब से मीठे के एडजस्ट कर सकते हैं चीनी को कम ज़्यादा करके। अभी दो ग्लास हो गई हैं, अब अच्छा सा मिक्स कर देंगे। मिक्स करते हुए और एक छः से आठ मिनट के लिए पकाएंगे। गैस के फ्लेम को लो कर देंगे, तब तक अगला प्रोसेस देखेंगे। dry fruits ले लेंगे। यहाँ पे kismis, खरबूज के बीज, कटे हुए बादाम और काजू ले लेंगे। आप मन चाहे dry fruits इसमें ऐड कर सकते हैं। एक पैन में घी गरम कर देंगे। अब एक घी में ये सारे ingredients डाल के फ्राई कर लेंगे। फ्राई करके खीर में मिला लेंगे। ये खीर छः से आठ मिनट के लिए पकाई थी। अब गैस को ऑफ कर देंगे। बनके तैयार हो गया है मज़ेदार इडली रवे की खीर। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स, बनाना बहुत आसान है। आप भी बनाइए, खाइए, खिलाइए। कैसे लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी recipes के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank.